Hello my dear friends, welcome to relatechemistry. I hope all of you are doing well. So friend, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जी Microwave Spectroscopy के बारे में, जिसे हम लोग कहते हैं जी rotational spectroscopy भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Rotational spectroscopy भी कहते हैं जी। अब पहला चीज़ देखिए दोस्तों, इसे हम लोग microwave spectroscopy क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें हम लोग माइक्रोवेव रीजन के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को हम लोग मैटर में फॉल कराते हैं जी, और इसके बाद हमें रोटेशनल स्पेक्ट्रा देखने को मिलता है, इसलिए इस टेक्निक को हम लोग कहते हैं जी Microwave Spectroscopy, राइट। और इसका रेंज कितना होता है जो हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन मैटर में फॉल कराते हैं उसका, तो अगर मीटर में हम लोग देखें दोस्तों तो इसका रेंज होता है ten to the power minus three to ten to the power minus one इसका रेंज होता है। सेंटीमीटर में देखें दोस्तों तो इसका रेंज होता है point one two thirty centimetre इसका रेंज होता है। और हर्ट्स में देखें तो ten to the power ten से लेकर टेन टू the power twelve इसका रेंज होता है दोस्तों। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये है हमारा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, और इसके डिफरेंट डिफरेंट रेंज के हिसाब से हम लोग इसे डिफरेंट डिफरेंट नाम से जानते हैं। जैसे कि फर्स्ट है दोस्तों रेडियो वेव, सेकंड है माइक्रोवेव, थर्ड है इंफ्रारेड, फोर्थ है अल्ट्रावायलेट, फिफ्थ है एक्सरे एंड लास्ट इसमें है गामा रेज। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए, जब हम लोग रेडियो वेव फ्रिक्वेंसी को मैटर के न्यूक्लियर के साथ इंटरेक्ट कराते हैं तो हमें एन एम आर spectroscopy देखने को मिलता है या एन एम आर सिग्नल देखने को मिलता है, जिसे हम लोग ऑलरेडी, अ, हम लोग कवर कर चुके हैं। One H N M R spectroscopy को इसी वीडियो में, अ, इसको मैंने आप लोगों को क्लियर करा दिया है, carbon thirteen N M R spectroscopy को, और साथ ही two D N M R spectroscopy को भी मैंने आप लोगों को क्लियर करा दिया है दोस्तों। जब हम लोग रेडियो फ्रिक्वेंसी को मैटर के साथ इंटरेक्ट कराते हैं तब हमें एन एम आर spectroscopy देखने को मिलता है जी। अब सेकंड हम लोग देख रहे हैं दोस्तों, माइक्रोवेव रीजन को जब हम लोग मैटर के साथ इंटरेक्ट कराते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें या कौन-कौन से spectroscopy देखने को मिलता है। तो पहला है दोस्तों हमें ई एस आर spectroscopy देखने को मिलता है, जिसे मैंने आप लोगों को पहले ही क्लियर करा दिया है। इसमें क्या होता है कि इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहने चाहिए, मैटर के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहने चाहिए। और दूसरा चीज़, इसमें हम लोग माइक्रोवेव रीजन के स्पेक्ट्रोस्को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को यूज़ करते हैं जी। अब इसी रेंज में हम लोग दूसरा spectroscopy अभी डिस्कस कर रहे हैं, जैसे कि rotational spectroscopy या इसे हम लोग कहते हैं Microwave Spectroscopy. तो इसमें कौन-कौन से क्राइटेरिया है कि जो हम लोग मैटर यूज़ करेंगे वो गैसियस फेज में रहना चाहिए, गैसियस फेज में रहना चाहिए और उसमें परमानेंट, परमानेंट डाइपोल मोमेंट होना चाहिए, डाइपोल मोमेंट होना चाहिए जी, तब कहीं जाकर वो हमें रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा, राइट। तो ये क्राइटेरिया हो गया दोस्तों, और इसी को हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो टॉपिक में वापस आते हैं। तो यहाँ पर देखिए, This spectroscopy utilize atoms in the microwave range to cause transition between the quantum rotational energy level of a gas molecule, है ना। क्यों हम लोग इस स्पेशली इसमें गैस या गैसियस मॉलिक्यूल यूज़ करते हैं, क्योंकि देखिए ना, अगर हम लोग सॉलिड अगर लें अगर मैटर को, तो इसमें किसी भी तरीके से रोटेशन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये एक दो इसके जो एटम या मॉलिक्यूल होते हैं ये टाइटली इस तरीके से पैक्ड रहते हैं। अगर हम लोग लिक्विड के केस में देखें दोस्तों, लिक्विड के केस में देखें तो इसमें क्या हो सकता है, इसमें कोलिजन हो सकता है, कोलिजन हो सकता है, राइट। इस तरीके से एक दूसरे के साथ टकराव हो सकते हैं इसके मॉलिक्यूल या एटम में। अब बचा क्या, गैस, राइट। तो इसमें इस, इसके जो एटम या म-, जो मॉलिक्यूल होते हैं वो दूर दूर प्रेजेंट रहते हैं, तो ये इजीली ये इस तरीके से रैंडम मोशन करते रहते हैं या रोटेट ये कर सकते हैं जी। इसलिए हम लोग इस, अ, टेक्निक में हम लोग गैसियस फेज का यूज़ करते हैं, राइट। उसके बाद देखिए इस टेक्निक को दोस्तों क्लिटोन एंड विलियम्स, अ, विलियम्स ने, अ, अ, 1934 में इसे डिस्कवर किया था दोस्तों, Microwave Spectroscopy को, ये याद रखेंगे। अब देखिए why we are using gaseous phase in rotational spectroscopy, right. तो क्यों हम लोग यूज़ करते हैं वो यहाँ पर देखिए। For microwave absorption to be study the sample must be a gaseous gas phase या फिर gaseous phase. To compound to be study need not be a gas at room temperature but it must possess sufficient vapour pressure to give detectable absorption. अब ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि हमें गैसियस फेज ही चाहिए रहता है, लेकिन एक वेपर प्रेशर चाहिए रहता है, सफिशिएंट वेपर प्रेशर चाहिए रहता है टू गिव डिटेक्टेबल एब्जॉर्प्शन, है ना, कि हमारे जो मैटर के जो मॉलिक्यूल है उनने हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को कितना एब्जॉर्ब किया, ये जानने के लिए हमें सफिशिएंट वेपर प्रेशर का ज़रूरत पड़ता है दोस्तों। इसलिए हम लोग इस केस में हम लोग या इस टेक्निक में हम लोग गैसियस फेज का यूज़ करते हैं जी एज अ मैटर, राइट। और सॉलिड को हम लोग क्यों यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो इसके जो एटम या मॉलिक्यूल होता है इस तरीके से ये टाइटली ये पैक्ड रहता है, इस तरीके से स्टेबल इस तरीके से रहते हैं, इसलिए, right. In this solid state molecular rotation is restricted, है ना, और इसका जो मॉलिक्यूल है या एटम है वो रोटेट नहीं कर प-, नहीं कर सकता, इसलिए हम लोग सॉलिड का यूज़ नहीं करते, सॉलिड स्टेट का यूज़ नहीं करते। उसके बाद देखिए लिक्विड के केस में क्या होता है, in the liquid state collision between the molecules take place to frequency to allow full rotation to occur, है ना। और इसमें, अ, इंटरनल कोलिजन होता है दोस्तों मॉलिक्यूल के बीच में, इसलिए लिक्विड भी हम लोग इस टेक्निक में यूज़ नहीं कर सकते। तो बचा कौन, गैस, इसलिए हम लोग गैस, गैसियस फेज का यूज़ करते हैं जी, राइट, या गैसियस स्टेट का यूज़ करते हैं।
इसके बाद देखिए कंडीशन ऑफ ऑकरेंस, है ना। तो जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया कि इसमें गैसियस फेज जरूरी है और क्या जरूरी है, परमानेंट डाइपोल मोमेंट। अब गैसियस फेज क्यों जरूरी है ये तो मैंने आप लोगों को क्लियर करा दिया दोस्तों। अब ये परमानेंट डाइपोल मोमेंट क्या होता है वो चीज़ देखिए। उससे पहले यहाँ पर समझिए डाइपोल मोमेंट क्या होता है। डाइपोल मतलब कि इसमें दो पोल होने चाहिए, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो बन गया क्या हमारा, डाइपोल बन गया दोस्तों, ठीक। और इसमें मोमेंट है ना, ये क्या चीज़ है, तो यहाँ पर देखिए, the dipole moment is a measure of the separation of positive and negative electrical charges within a system, है ना। That is a measure of the system overall polarity के बेस में, है ना, पोलैरिटी। और इसका ऐसा यूनिट होता है कूलॉम मीटर होता है, या फिर अनदर यूनिट, इसका यूनिट होता है जो डाइपोल मोमेंट है उसका डिबाई होता है, जिसका, जिसे हम लोग कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करते हैं जी। अब यहाँ पर समझिए, अब डाइपोल को यहाँ पर समझिए, मैंने यहाँ पर एच सी एल का एग्जाम्पल लिया है। यह है हमारा एच पर ये पार्शियली पॉजिटिव चार्ज है और इसमें पार्शियली नेगेटिव चार्ज है। क्यों? क्योंकि ये कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है और ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है जी, राइट। और ये जो है ये डाइपोल मोमेंट का ये डायरेक्शन है। इसे हम लोग किस तरीके से लेते हैं, पॉजिटिव टू नेगेटिव इसका जो डायरेक्शन होता है वो होता है डाइपोल का, राइट। इसे आप लोग इस तरीके से समझ सकें। मान लीजिए हमारा जो एच है वो इस तरफ है और क्लोरीन इस तरीके है, और ये पार्शियली ये पॉजिटिव है और ये पार्शियली नेगेटिव है, तो इसका डायरेक्शन किस तरीके से होगा, ये प्लस आप यहाँ पर बना दीजिए क्योंकि ये पार्शियली पॉजिटिव है, और इस तरीके से एरो बना दीजिए, तो ये हमारा जो डाइपोल मोमेंट है उसका डायरेक्शन ये बन जाएगा दोस्तों। ये इस तरीके से ये ट्रिक याद रखेंगे। अब परमानेंट डाइपोल मोमेंट क्या होता है वो देखिए। तो ये यहाँ पर देखिए, ये दोनों के बीच का दूरी क्या है, आर है, और ये क्या है, ये चार्ज है, क्यू, ये इसका चार्ज है, इन दोनों का चार्ज है। तो जब हम लोग ना हम लोग आर को चेंज कर पाएँ ना फिर इसे क्यू को चेंज कर पाएँ, तो उस केस में हम लोग इसको कहते हैं दोस्तों परमानेंट डाइपोल मोमेंट इस मॉलिक्यूल में प्रेजेंट है, ये हम लोग कहते हैं जी। जब हम लोग इसके आर को भी चेंज ना कर पाएँ ना फिर हम लोग इसे क्यू को भी चेंज कर पाएँ, उस केस में क्या होता है, इसे हम लोग परमानेंट डाइपोल मोमेंट कहते हैं। और इस केस में म्यू भी चेंज नहीं होता, जब ये चेंज नहीं हो रहा तो ये भी चेंज नहीं होता, राइट। यहाँ तक क्लियर है। अब एक चीज़ और आता है दोस्तों इसमें, डायनेमिक डाइपोल मोमेंट। ये क्या होता है, डायनेमिक डाइपोल मोमेंट। ये हम लोग जब वाइब्रेशनल spectroscopy पढ़ेंगे तो ये चीज़ काम आएगा दोस्तों। ये जिस तरीके से यहाँ पर हम लोग परमानेंट डाइपोल मोमेंट इसमें क्राइटेरिया है, उसमें ये डायनेमिक डाइपोल मोमेंट क्राइटेरिया होता है जब हम लोग वाइब्रेशनल के केस में देखते हैं तो। तो इसमें जस्ट इसका अपोजिट है, जब हम इसमें आर में या फिर इसे क्यू में चेंज ला सकते हैं, या फिर इसे हम लोग मैं पास ला दूँ एच सी एल को, एच और सी एल को, या फिर इसे दूर ले जाऊँ, उस केस में क्या होगा, ये आर चेंज होगा। अब आर चेंज हो रहा है मतलब ये म्यू भी चेंज होगा, डायनेमिज्म की वजह से। तो इस तरीके से इसको हम लोग कहते हैं जी डायनेमिक डायपोल मोमेंट कहते हैं, ठीक है। ये होता है परमानेंट डायपोल मोमेंट, जब हम लोग इसे क्यू और आर को चेंज नहीं कर सकते, और जब हम लोग इसमें चेंज ला पाते हैं तो इसे हम लोग कहते हैं जी डायनेमिक डायपोल मोमेंट कहते हैं जी, राइट। तो हमारे पास एक गैसियस फेज भी हो गया और एक इसमें है परमानेंट डायपोल मोमेंट। तो ये जो हमारा जो मॉलिक्यूल है वो हमें rotational spectroscopy देगा। किस तरीके से देगा, अब यहाँ पर देखिए, इसके थ्योरी एंड प्रिंसिपल में आप लोगों को क्लियर करा देता हूँ। तो देखिए, the molecule processes rotation, rotational energy due to rotational motion. The rotational energy of a molecule is quantize, है ना, क्योंकि गैसियस के केस में क्या होता है, गैस फेज में जो, अ, मॉलिक्यूल का जो एनर्जी है वो क्वांटाइज होता है, और जबकि लिक्विड एंड सॉलिड के केस में वो क्वांटाइज नहीं होता जी, एनर्जी जो होता है वो क्वांटाइज नहीं होता है ना। अब यहाँ पर देखिए, ये है हमारा है माइक्रोवेव रीजन और ये है हमारा मैटर और ये है क्या, गैसियस फेज, है ना। तो ये मान लीजिए हमारा ये क्लोरीन है और ये हमारा है हाइड्रोजन। तो इस तरीके से ये रोटेट करते रहता है, ये रैंडम मोशन करते रहता है, और साथ ही साथ अब ये मोशन कर रहा है दोस्तों, तो इसमें क्या होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी, सॉरी यहाँ पर देखिए, तो ये मोशन कर रहा है, है ना, इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज ये रोटेट कर रहा है। तो इसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, क्योंकि ये चार्ज बॉडी है ना जी, ये पार्शियली ये नेगेटिव है, ये पार्शियली ये पॉजिटिव है, तो ये रोटेट कर रहा है, तो इसका जो अल्टरनेटिंग जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो भी इस तरीके से रोटेट करेगा, राइट, इस तरीके से। अब ये यहाँ पर आ गए और ये यहाँ पर चला गया, तो इस तरीके से ये रोटेट कर रहा है दोस्तों। अब इलेक्ट्रिक फील्ड भी इसके साथ ही साथ ये रिवॉल्व कर रहा है ना, अल्टरनेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड। अब उसी टाइम में हम लोग इसमें क्या डाल रहे हैं, माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी डाल रहे हैं। तो जब इसका और इसका फ्रिक्वेंसी मैच हो जाएगा तो क्या होगा, हमें रोटेशनल स्पेक्ट्रो, अ, रोटेशनल स्पेक्ट्रा देखने को मिलेगा जी, है ना। जब दोनों का फ्रिक्वेंसी सेम होगा तभी तो हमें, अ, इंटरेक्शन देखने को मिलेगा इन दोनों के बीच में, तभी ये लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट में ये जंप करेगा, राइट, तभी इनके बीच में हमें ट्रांजिशन देखने को मिलेगा या फिर रोटेशनल स्पेक्ट्रो, रोटेशनल स्पेक्ट्रा देखने को मिलेगा जी, राइट। इस तरीके से होता है इसमें रोटेशन जी, इसलिए इसे हम spectroscopy टेक्निक को कहते हैं rotational spectroscopy, राइट। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो हमने समझा है वही यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है। When, when the molecule undergo transition from one rotational energy level to another, it interact with electromagnetic radiation of suitable wavelength, है ना। जब इन दोनों का फ्रिक्वेंसी मैच हो जाता है तब इनमें रेजोनेंस या इंटरेक्शन देखने को मिलता है दोस्तों, तब ये लोअर एनर्जी स्टेट से हायर स्टेट में ये जंप करता है, है ना, एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में ये जंप करता है।
On this way the spectrum of a molecule is, uh, obtained which is known as rotational spectrum, right. उसके बाद देखिए, the wavelength और frequency of electromagnetic radiation involve in such a transition in the range of, uh, three into ten to the power ten to three into ten to the power twelve hertz, है ना। ये मैंने आप लोगों को पहले क्लियर करा दिया है, इसका फ्रिक्वेंसी का रेंज कितना होता है हर्ट्स में। Which, uh, which falls in microwave region, hence rotational spectroscopy is also called microwave spectroscopy, है ना, क्योंकि इसमें मॉलिक्यूल जो है वो रोटेशन में रहता है, क्योंकि ये गैसियस फेज में रहता है और इसमें हम लोग माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी को डालते हैं, इसलिए हम लोग इस टेक्निक को rotational spectroscopy या फिर microwave spectroscopy भी कह देते हैं जी। इतना चीज़ क्लियर हुआ। अब इसके बाद देखिए इसका इंस्ट्रूमेंटेशन। तो देखिए ये है हमारा है सोर्स है दोस्तों, लाइट सोर्स है, और यहाँ से हम लोग सैंपल को, जो गैसियस, अ, सैंपल है उसको हम लोग यहाँ पर इस पाइप में डालते हैं जी, सैंपल सेल में डालते हैं। देन इसके बाद ये यहाँ से ये एब-, एब्जॉर्ब करके, है ना, ये रोटेट करते रहता है, इस तरीके से रैंडम मोशन करते रहता है। उसके बाद ये रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारे डिटेक्टर पता लगा लेता है कि, कि हमारे जो मॉलिक्यूल है वो कितने रेडिएशन को एब्जॉर्ब किया है। उसके बाद ये सिग्नल को एम्पलीफायर तक भेजता है और ये एम्पलीफायर इस सिग्नल को एम्पलीफाई करके रिकॉर्डर तक भेजता है। उसके बाद सिस्टम में हमें इस तरीके से, अ, रोटेशनल सिग्नल या स्पेक्ट्रा देखने को मिलता है जी, राइट। इस तरीके से सिस्टम में हमें रोटेशनल, अ, स्पेक्ट्रा देखने को मिलता है। अब यहाँ पर देखिए जी, अब यहाँ पर देखिए जी, फर्स्ट है हमारा है सोर्स। तो सोर्स को हम लोग एज अ, अ, क्लिस्ट्रॉन को एज अ सोर्स हम लोग यूज़ करते हैं। It is an electronic tube, ये एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक ट्यूब होता है that generate monochromatic microwave radiation, है ना। ये मोनोक्रोमेटिक माइक्रोवेव रेडिएशन को यहाँ पे पाइप के थ्रू इस तरीके से फॉल कराता है, इस तरीके से। The fre-, the frequency of the emitted radiation, है ना, याद रखेंगे मोनोक्रोमेटिक, है ना, पॉलीक्रोमेटिक नहीं, मोनोक्रोमेटिक माइक्रोवेव रेडिएशन को यहाँ पर ट्यूब में ये फॉल कराता है। The frequency of the emitted radiation from klystron depend on the voltage that is applied to the klystron valve, है ना। और ये जो इसका जो, अ, फ्रिक्वेंसी है ये वोल्टेज के ऊपर, ये जो पावर एंड वोल्टेज सप्लाई है इसके ऊपर ये डिपेंड करता है, राइट। इसके बाद देखिए, इसके बाद सेकंड है दोस्तों इसमें वेव गाइड। अब ये क्या चीज़ होता है वो देखिए, the microwave radiation is propagated through a hollow metal pipe known as known as the wave guide, है ना। It may be bent and tapered, है ना, ये बेंट या फिर टेपर्ड शेप का भी हो सकता है ये जो वेव गाइड है वो। उसके बाद है sample. The sample is introduce through an inlet, है ना, इनलेट के थ्रू इस यहाँ से हम लोग इनलेट के थ्रू इस तरीके से हम लोग सैंपल को इंट्रोड्यूस कराते हैं पाइप में, इस तरीके से वेव गाइड में या सैंपल सेल में।
इसके बाद देखिए absorption cell filled with the gas whole is, uh, whose spectrum is to be measured, the sample pressure is maintained between 1.0 to 0.01 torr, है ना। इतना ये प्रेशर जो है वो मेंटेन करके रखना पड़ता है जो गैस सैंपल है उसका। Liquid and solid sample can be studied provide their vapour pressure and above 0.01 torr, है ना। इसमें हम लोग सॉलिड एंड लिक्विड फेज को भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने, अ, यहाँ पर डिस्कस किया ना जी शुरुआत में, कहाँ गया ये, यहाँ पर हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत क्या होता है कि हमें सफिशिएंट वेपर प्रेशर चाहिए रहता है। क्यों? डिटेक्टेबल एब्जॉर्प्शन के लिए हमें सफिशिएंट वेपर प्रेशर चाहिए रहता है, इसलिए हम लोग इसका यूज़ नहीं कर पाते सॉलिड एंड लिक्विड का। अगर लेकिन इसमें हम लोग, अ, इस, इसको मेंटेन कर ले इसका सैंपल प्रेशर को, तो हम लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं इस टेक्निक में। लेकिन एक दिक्कत और आता है कि इसमें परमानेंट डाइपोल मोमेंट भी होना चाहिए, है ना। अब गैसियस फेज है या हम लोग प्रेशर को तो मेंटेन कर लिए, लेकिन एक चीज़ और आता है कि इसमें परमानेंट डाइपोल मोमेंट होता है, अ, होना चाहिए, तो वो भी होना चाहिए, तब जाकर ये rotational spectroscopy हमें या रोटेशनल स्पेक्ट्रा हमें प्रोवाइड करेगा जी। ठीक है, तो ये याद रखेंगे। और लास्ट है दोस्तों डिटेक्टर। क्वार्ट्ज क्रिस्टल को हम लोग एज अ डिटेक्टर हम लोग, अ, यूज़ करते हैं। And it is, it is placed at the far end of the wave guide, है ना। और ये वेव गाइड के लास्ट में ये प्लेस्ड होता है जो हमारा डिटेक्टर होता है वो। The signal is then detected, amplify and record, है ना। उसके बाद डिटेक्टर से होते हुए ये एम्पलीफायर तक जाता है, उसके बाद ये रिकॉर्डर तक ये जाता है जी हमारा जो सिग्नल है। उसके बाद सिस्टम में हमें रोटेशनल स्पेक्ट्रम देखने को मिलता है जी, राइट। अब लास्ट है इसमें जी इसका एप्लीकेशन। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा microwave spectroscopy है वो होता है वो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को ये डिटरमाइन करने में हेल्प, हेल्पफुल होता है। And it is determine the bond angle and bond length. ये bond angle and bond length को भी, अ, डिटरमाइन करने में भी ये एप्लीकेबल है। एंड लास्ट देखिए इसमें दी अबेंडेंस ऑफ आइसोटॉप, है ना। Since each molecule possesses a unique moment of inertia, है ना। ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया का कॉन्सेप्ट दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जब हम लोग इसमें सिमेट्रिक टॉप या फिर लीनियर टॉप जो, अ, मॉलिक्यूल है उसके बारे में हम लोग जब देखेंगे तब मोमेंट ऑफ इनर्शिया को बहुत अच्छे से क्लियर करा दूँगा, क्योंकि ये इस तरीके से होता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का खेल रहता है पूरा। ये इस तरीके से किसी केस में, अ, ये बराबर होता है, किसी केस में ये बराबर नहीं होता है। तो ये क्या चीज़ है ये मैं आप लोगों को, अ, नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करा दूँगा। Depending on particular isotopic nuclei present, so form of relative, uh, intensity of spectral line, the abundance of isotope can be obtain, है ना। तो ये हो गया दोस्तों इसका यूजेज। और साथ ही साथ माइक्रोवेव रीजन का या माइक्रोवेव रेडिएशन का भी और कुछ यूज़ होता है, जैसे कि सैटेलाइट में, कम्युनिकेशन में, रडार सिस्टम में, सिग्नल, फ़ोन एंड नेविगेशन में भी इसका जो माइक्रोवेव रीजन है या माइक्रोवेव, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है उसका यूज़ हम लोग करते हैं जी।
एंड लास्ट यहाँ पर देखिए जो माइक्रोवेव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो मेडिकेशन ट्रीटमेंट के लिए भी यूज़ होता है, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए, ड्राइंग मटेरियल के लिए भी यूज़ होता है एंड हाउस होल्ड में जैसे कि हम लोग ओवन यूज़ करते हैं ना, माइक्रोवेव ओवन, उसमें भी यूज़ होता है for the preparation of food. तो इस तरीके से ये, अ, microwave spectroscopy या माइक्रोवेव रेडिएशन का यूज़ होता है फ्रेंड। तो ये था दोस्तों microwave spectroscopy and rotational spectroscopy. I hope ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। So don't forget like and subscribe and अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को जरूर से शेयर कीजिएगा friends. Thank you friends, thank you for watching.